तो दोस्तों आप लोग कैसे, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि Bihar Board का जो फाइनल एग्जाम होने वाला है वह काफ़ी नज़दीक आ चुका है। इसमें हम अच्छी तरह से तैयारी करेंगे तभी जाकर हम बेहतर से बेहतर अंक प्राप्ति कर सकते हैं। तो सो दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे क्लास टेंथ साइंस की मॉडल पेपर फर्स्ट जो किया आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आप भी बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी करें तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफी खास होने वाला है, इस लास्ट तक बने रहे। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं Education by guptaji. जो चैनल चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा के लाइक कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। दोस्तों आपको बता दें कि वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि लाइक करने पैसा नहीं लगता है तो एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कर दे। साथ ही अपने दोस्तों में, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि सब स्टूडेंट के पता चल सके, वे भी जुड़ सके, वे भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक ला सके। दोस्तों आपको बता दें इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे लिंक है या चैनल प्ले लिस्ट में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहां से देखिए सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले तभी जाकर आप बेहतर से बेहतर अंक ला सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो सभी प्रश्न को आप ध्यान सुने, कोशिश करके अच्छी तरह से याद कर सके तभी जाकर आप बेहतर से बेहतर अंक प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में जितने भी प्रश्न है, प्रश्न का आंसर आपको पहले से मालूम है तो नीचे जाके कमेंट करें ताकि आपको भी पता चल सके आपका जो तैयारी हुआ कैसा है। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे तभी जाके आप अच्छी तरह से आप इस सभी प्रश्न को देख पाएंगे, याद कर पाएंगे, तभी जाकर बेहतर से बेहतर अंक ला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं प्रथम प्रश्न दिया गया कि किस दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनेगा, किस दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन जैसे प्रकार आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो प्रश्न करा है कि किस दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनेगा, तो दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर है समतल व उत्तल। तो दोस्तों आपको याद है कि जो ये समतल व उत्तल दर्पण में केवल आभासी प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। तो एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। या दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि उत्तल दर्पण में कौन सा प्रतिबिंब बनेगा, तो आपको याद है केवल आभासी प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। तो एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं दोनों प्रश्न की समतल दर्पण में प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है, समतल दर्पण में प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है, जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आभासी तथा बराबर। तो दोस्तों आपको फाइनली याद है कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब की जो कि यहाँ पे प्रकृति होती है वह क्या कैसी होती है, तो आभासी तथा बराबर होती है। तो दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न आप ये देख सकते हैं तीनों प्रश्न की गोलीय दर्पण की मध्य बिंदु को कहते हैं। गोलीय दर्पण की मध्य बिंदु को कहते हैं, क्या कहते हैं? मध्य मतलब होता है कि बीच में, मतलब कि बीच वाले बिंदु को हम क्या कहते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे फाइनली इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर ध्रुव। तो दोस्तों आपको याद कि गोलीय दर्पण के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं, तो ध्रुव कहते हैं। तीन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ये देख सकते हैं चारों प्रश्न की अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया है, जो कि ऑप्शन इसी प्रकार आपको बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिलेगा और आपको इसी में से जो राइट आंसर वो आपको चुनना होगा, उसके बाद आपको गोला करना होगा। जिसका राइट आंसर की हम बात करें, जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आदि। तो दोस्तों आपको याद रखें कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। चार का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं पांचवें प्रश्न की प्रकाश तरंग उदाहरण है। प्रकाश तरंग उदाहरण है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है विद्युत चुम्बकीय तरंग का। तो दोस्तों आपको सिंपली याद कि प्रकाश तरंग का उदाहरण है तो विद्युत चुम्बकीय तरंग का। पांच का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। दोस्तों काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि यहाँ पे 2017 में पूछे गए, तो हो सकता है आपको बोर्ड एग्जाम में भी आ सकता है, इसलिए यहाँ पे याद रखें कि प्रकाश तरंग का उदाहरण तो वह यहाँ पे विद्युत चुम्बकीय तरंग का। तो पांच का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। दोस्तों आपको बता दें कि बोर्ड एग्जाम में आपसे दो नंबर पूछ सकता है कि प्रकाश किससे कहते हैं, ठीक है। तो आपको फाइनल लिखना है कि प्रकाश एक ऐसी ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, उसे हम प्रकाश कहते हैं। अगर आप इतना लिख के आते हैं तो आपको दो नंबर एग्जाम में देखने को मिलेगा और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफी बार पूछे गए, ठीक है। एक बार फिर से सुन लीजिए कि प्रकाश एक ऐसी ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, उसे हम प्रकाश कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि टॉर्च, मतलब कि आज जो टॉर्च होता है उसकी हम लाइट से यहाँ पे जो कि देखते हैं, मतलब कि उसकी सहायता से हम यहाँ पे किसी वस्तु को देख पाते हैं, इसलिए हम उसे प्रकाश कहते हैं, ठीक है। तो फाइनली आपको ये याद करना रखना है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, जिसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हमेशा सीधा। तो दोस्तों आपको सिंपली है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है तो हमेशा सीधा। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है तो हमेशा सीधा होता है, ठीक है। तो छह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। दोस्तों अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दी ताकि और भी छात्र जुड़ सके वे भी तैयारी कर सके। सो दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। जो भी चाहते इस वीडियो को देख रहे वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, तभी जाके आप अच्छी तरह से सभी प्रश्न को याद कर पाएंगे। और दोस्तों आपको बता दें, आप जो भी वीडियो देखते हैं उसे पाँच से छः दिन के बाद एक बार फिर से देख लीजिए, इससे क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा, रिपीट हो जाएगा और आपको अच्छी तरह से याद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सातवां प्रश्न की किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है, किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है अवतल दर्पण द्वारा। तो दोस्तों आपको फाइनली याद रखें कि किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है तो अवतल दर्पण द्वारा मिल सकता है। सात का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं आठवां प्रश्न की यदि किसी दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार के बराबर हो तो दर्पण होगा। यदि किसी दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार के बराबर हो तो दर्पण होगा। क्या दर्पण होगा? समतल हो या अवतल होगा या उत्तल होगा या उत्तल या अवतल दोनों होगा। जिसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन वन ए, इसका राइट आंसर है समतल। तो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि समतल दर्पण किसे कहते हैं, तो आपको ये परिभाषा याद करें कि यदि किसी दर्पण द्वारा बनी प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार के बराबर हो तो दर्पण होगा, तो समतल दर्पण। तो आठ का सही आंसर ऑप्शन वन ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं नौवां प्रश्न की लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है। लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली चार ऑप्शन दिया, इसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है लाइकेन से। तो दोस्तों आपको फाइनली याद रखें कि लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है तो लाइकेन से निकाला जाता है। तो नौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। दोस्तों अगले प्रश्न है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफी बार पूछे गए, इसे हम वीवीआई प्रश्न भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो प्रश्न कह रहा है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है, जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली, जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है सी ए सी ओ थ्री। तो दोस्तों आपको फाइनली याद कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है तो सी ए सी ओ थ्री। दस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता हो कि केमिस्ट्री में अधिकतर जो कि सूत्र पर ही प्रश्न रहता है, तो आप सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद करिए तभी जाके और भी बेहतर अंक ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं निम्नांकित में कौन लवण है, निम्नांकित में कौन लवण है। तो दोस्तों यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है जो कि काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नांकित में कौन लवण है, जिसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं के टू एस ओ फोर दिया है इसका राइट आंसर। तो दोस्तों आपको फाइनली क्या है कि निम्नांकित में कौन लवण है तो के टू ओ एस ओ फोर, ठीक है।
तो यह जो प्रश्न है 2015 में पूछे गए तो काफ़ी उम्मीद के साथ कर सकते हैं, हो सकता है तो आपको एग्जाम में भी आ सकता है। तो दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बारह प्रश्न की अपच का उपचार करने के लिए निम्नांकित में से किस औषधि का उपयोग होता है? अपच का उपचार करने के लिए निम्नांकित में किस औषधि का उपयोग होता है? जिसका राइट आंसर की हम बात करें जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं एंटासिड, ठीक है, जिसे हम पति अम्ल भी कह सकते हैं। तो दोस्तों आपको एक बार फिर से प्रश्न सुन लेना है कि अप अपच का उपचार करने के लिए निम्नांकित में से किस औषधि का उपयोग होता है? तो वह यहाँ पे जो कि एंटासिड, ठीक है। तो बारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। ये भी प्रश्न 2015 में पूछे गए हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तेरहवें प्रश्न की किसी कोलाइडीय विलयन में निलंबित कणों में से प्रकाश की प्रकीर्णन को कहा जाता है। किसी कोलाइडीय विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश की प्रकीर्णन को कहा जाता है। जिसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है टिंडल प्रभाव। तो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि टिंडल प्रभाव क्या है या किसे कहते हैं, तो ये भी आपको दो नंबर पूछ सकता है। तो आपको फाइनल इतना लिख देना है कि किसी कोलाइडीय विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन को कहा जाता है, तो क्या टिंडल प्रभाव कहते हैं। तो तेरह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। यह जो प्रश्न है 2014 में पूछे गए तो काफी उम्मीद के साथ कर सकते हैं कि आपके एग्जाम में भी आ सकता है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है। सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है। जिसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है पीला। तो दोस्तों आपको सिंपली याद है कि सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का जो कि रंग है परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है, ठीक है, इसका कलर है जो कि कैसा हो जाता है, तो आपको सिंपली याद पीला मतलब कि योल रंग का हो जाता है। चौदह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह प्रश्न की निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। निम्न में से कौन मानव में मादा जो कि जनन तंत्र का भाग नहीं है। इसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है शुक्रवाहिका। तो दोस्तों आपको याद रखें कि निम्न में से कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, तो शुक्रवाहिका। पंद्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं सोलह प्रश्न की शुक्राणु बनता है, शुक्राणु बनता है तो दोस्तों किसमें बनता है। इसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है अंडाशय में। तो दोस्तों आपको याद कि शुक्राणु बनता है तो अंडाशय में बनता है। सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न आप ये देख सकते हैं सत्रह प्रश्न की निषेचन की क्रिया किस जीव में मुख्यतः होती है? निषेचन की क्रिया किस जीव में मुख्यतः होती है? तो यहाँ पे देखते हैं कि चार जीव का नाम दिया, इसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है पुष्पी पादप एवं जंतुओं में। तो दोस्तों आपको फाइनली याद है कि निषेचन की क्रिया किस जीव में मुख्यतः होती है, तो पुष्पी पादप एवं जंतुओं में होती है। सत्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं अठारह प्रश्न की मानव मादा के जनन तंत्र भाग का भाग नहीं है। मानव जो कि यहाँ पे मानव मादा के जन जनन तंत्र का भाग नहीं है, तो इस क्या यहाँ पे भाग नहीं, इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है शुक्रवाहिका। तो दोस्तों मानव मादा के जन जनन तंत्र का भाग नहीं है, तो यहाँ पे शुक्रवाहिका। तो अठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि आपके लिए हम काफ़ी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, तो एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कर दे। साथ ही अपने दोस्तों में फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दे, ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वो भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक ला सके। सो दोस्तों आपको बता दें इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो उसे भी जाके देख लीजिए, ताकि आपका जो तैयारी और भी बेहतर हो सके। दोस्तों आपको बता दें कोई प्रश्न में डाउट है तो डाउट है हम डाउनलोड कर लीजिए, काफ़ी बेहतर ऐप है जिसकी मदद से आप कोई भी प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज ही जाके डाउनलोड के डाउट ऐप। अब मान लीजिए मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी कोई प्रश्न में डाउट है तो उससे आप डाउट को क्लियर कर सकते हैं और जो भी सब्जेक्ट में दिक्कत है उसी का आप हीरो बन सकते हैं, ठीक है। लेकिन शर्त यह है कि आपको रिवीजन करना हो। मान लीजिए कि दोस्तों आपके मन में यही प्रश्न उठ रहा होगा कि हम जो भी प्रश्न पढ़ते हैं या याद हो जाता है, दो दिन तक याद रहता है फिर हम भुला जाते हैं। क्यों भुला जाते हैं? इसका कारण यही है कि आप रिवीजन नहीं करते, ठीक है, क्योंकि आप एक बार यह प्रश्न को पढ़े और भूल जाते हैं, ठीक है, बार बार नहीं देखते, इसी के कारण आप भुला जाते हैं। जो भी प्रश्न को आप देखिए उसे बार बार देखते रहिए, ठीक है। इससे क्या हो जाए कि आपके यहाँ पे जो भी प्रश्न अच्छी तरह से याद हो जाए, ठीक। मान लीजिए आज हम ये प्रश्न यहाँ पे पढ़े, ठीक है, हमको दो दिन तक ये प्रश्न का आंसर भी याद रहेगा, ठीक है, और कल परसों जाके हम भुला जाएंगे, ठीक है। और आप फिर से एक बार देख लेते हैं तो इससे क्या हो जाए, फिर से याद हो, रिवीजन होता जाए। इससे क्या होगा कि आप कभी भी यह प्रश्न को आंसर या कुछ भी आप नहीं भुला सकते, ठीक है। बार बार अपने माइंड में यह सोचिए हम क्या पढ़े थे, ये सब अगर आप सोच लेते हैं तो आपको एक भी प्रश्न नहीं भूल पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो प्रश्न करा कि माधव जो कि यहाँ पे मानव में मादा के जनतंत्र भाग नहीं है, तो यहाँ पे शुक्रवाहिका, ठीक है। और दोस्तों चाहे पे ना हो चाहे को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा के लाभ कर ले, ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। साथ ही आपको यहाँ पे Bihar Board की पल पल की खबर आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीसवें प्रश्न की लिंग गुण सूत्र का पुनः जोड़ा पाया जाता है। लिंग गुण सूत्र का पुनः जोड़ा पाया जाता है। जिसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर स्त्री में। तो दोस्तों लिंग गुण सूत्र का पुनः जोड़ा पाया जाता है तो स्त्री में पाया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और काफी बार पूछे गए कि लिंग गुण सूत्र का पुनः जोड़ा पाया जाता है तो स्त्री में पाया जाता है। उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं बीस नंबर प्रश्न की गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? जिसका राइट आंसर की हम बात करें जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है कोशिका के केंद्र में। तो दोस्तों आपको याद है गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं तो कोशिका के केंद्र में। तो बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न की फूल के पौधे के नर भाग का क्या नाम है? फूल के पौधे के नर भाग का क्या नाम है? मतलब दोस्तों जो फूल है उसका वो पौधा है उसके नर भाग को हम क्या कहते हैं या क्या नाम है? जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है वो केसर। तो किसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। दोस्तों आपको बता दें जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे ताकि बिहार के जितने भी छात्र इस वर्ष एग्जाम देने वाले वे भी जुड़ सके, वे भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक ला सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता हो कि बोर्ड एग्जाम में अब है जो कि साइट ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें से आपको 50 का ही सही सही जवाब रहता है। अगर मान लीजिए 100 भी पूछे जाएंगे ना ऑप्शन ऑब्जेक्टिव प्रश्न, लेकिन आपको क्या है 50 का ही जवाब देना रहेगा, क्योंकि इस अगर बात करिए तो इस वक्त जो कि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण हम लेके इस वीडियो में आए हैं। तो इस सभी प्रश्न को आप याद करें क्योंकि यह हो सकता है यही प्रश्न आ सकता है, ठीक है, क्योंकि हम भी नहीं कर सकते और आप भी नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन आपका यहाँ पे बता दिया है कि आप यहाँ से तैयारी कीजिए तभी जाके आप यहाँ पे अच्छे से अच्छे अंक ला सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग अपनी तैयारी और भी बेहतर तरीका से कर लीजिए ताकि आप बेहतर से बेहतर अंक प्राप्त कर सकें। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक किलो वाट घंटा निम्नलिखित में किसके बराबर होता है? एक किलो वाट घंटा निम्नलिखित में किसके बराबर होता है? जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं तीन पॉइंट छः गुने दस की पावर छः जूल। तो दोस्तों आपको फाइनली क्या है कि एक किलो वाट घंटा निम्नलिखित में किसके बराबर होता है? तो तीन पॉइंट छः गुने दस की पावर छः जूल के बराबर होता है। यह जो प्रश्न है दो हज़ार चौदह दो हज़ार पंद्रह में पूछे गए तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो फाइनली आपको क्या है कि तीन पॉइंट छः गुने दस की पावर छः जूल होते हैं। वैसे तो आपको यहाँ पे ये सभी ऑप्शन ए भी देखने को मिलेगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन डी, इसलिए दिया जाता है ताकि यहाँ पे बच्चा समझ सके, क्योंकि अधिकतर बच्चों को ये ऐसे में प्रश्न याद आता है। मान लीजिए कि आप उनसे हम अगर प्रश्न पूछे तो वह आंसर नहीं बता सकते, लेकिन यहाँ पे अगर ऑप्शन दे दें तो वह अवश्य बता देगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी छात्र होते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तेईसवें प्रश्न की 100 वाट का विद्युत बल्ब 250 वोल्ट के विद्युत मेन से जोड़ा जाता है तो बल्ब से प्रवाहित धारा का मान होगा। मतलब दोस्तों 100 वाट का विद्युत बल्ब जो कि 250 वाट के विद्युत मेन से जोड़ा जाता है तो बल्ब से प्रवाहित धारा का मान होगा। जिसका राइट आंसर की हम बात करें, जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है दो पॉइंट जो कि यहाँ पे पाँच एम्पियर होगा। ठीक है, तो एक बार फिर से यहाँ पे प्रश्न को सुन लीजिए कि 100 वाट का विद्युत बल्ब, मान लीजिए जैसे 100 वाट बल्ब जिसे हम कहते हैं वही मान लीजिए, और यहाँ पे जो कि अढ़ाई सौ वोल्ट के विद्युत मेन से जोड़ा जाता है तो बल्ब से प्रवाहित विद्युत धारा का मान क्या होगा। मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या कर रहा है, आई निकालना होगा। ठीक है, इसके लिए ऊपर सूत्र होगा जो कि आपको अगर फिजिक्स भारतीय भवन के लेते हैं तो उसमें आपको सूत्र ए टू जेड मिल जाता है जो कि आपको अंतिम मिल जाए, तो वहाँ जाके सूत्र भी याद करिए तभी जाकर बैठा के निकाल सकते हैं। वैसे हम आपको हम बता दें इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दो पॉइंट फाइव एम्पियर। ठीक है, मतलब कि टू पॉइंट फाइव एम्पियर इसका राइट आंसर है। यह जो प्रश्न है दो हज़ार चौदह में पूछे गए हैं। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं चौबीस नंबर प्रश्न की विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न काफी बार पूछे गए, यही सब प्रश्न जो कि आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है उष्मीय। तो दोस्तों आपको फाइनली याद करें कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है, तो उष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। चौबीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस नंबर प्रश्न की धारा मापने में किसका उपयोग होता है। धारा मापने में किसका उपयोग होता है, जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है ए मीटर। तो दोस्तों आपको याद कि धारा मापने में किसका उपयोग होता है तो ए मीटर, या आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि यहाँ पे धारा मापने में किसका उपयोग होता है तो ए मीटर का होता है, ए मीटर। ठीक है, एक होता है यहाँ पे वोल्ट मीटर, ठीक है, और एक होता है यहाँ पे ए मीटर। ठीक है, तो आपसे एग्जाम में यह भी पूछ सकता है कि ए मीटर और वोल्ट मीटर में अंतर बताएं, तो आपको यह बुक में दिया है पाँच छः अंतर, वहाँ से आप जाके पढ़ लीजिए, सब्जेक्टिव प्रश्न काफ़ी बार पूछे गए हैं। ठीक है, अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न की ए मीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है। ए मीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है, जिसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है श्रेणी क्रम द्वारा। तो दोस्तों आपको फाइनल याद कि ए मीटर को विद्युत परिपथ में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम द्वारा जोड़ा जाता है। छब्बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। दोस्तों आपको बता दें मेरा एक सेकेंड चैनल भी है जिसका लिंक वीडियो के नीचे मिल जाए, तो वहाँ जाके चाहे वो सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। दोस्तों आपको बता दें उस चैनल पे आपको ऑनलाइन से जुड़े वीडियो मिलेगा, तो आज ही जाके चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप वहाँ से भी फायदा लाभ मिलता रहे सबसे पहले। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईसवें प्रश्न की अनावेशित परमाणु कहलाता है। अनावेशित परमाणु कहलाता है, क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है न्यूट्रॉन। तो दोस्तों आपको यह कि अनावेशित परमाणु कहलाता है तो न्यूट्रॉन कहलाता है। सत्ताईस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईसवें प्रश्न की परमाणु का केंद्रीय भाग कहलाता है। परमाणु का केंद्रीय भाग कहलाता है, क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है नाभिकीय। तो दोस्तों आपको फाइनली क्या है कि जो परमाणु का केंद्रीय भाग क्या कहलाता है, तो नाभिकीय कहलाता है, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उनतीसवें प्रश्न की किलोवाट घंटा बराबर होता है। किलोवाट घंटा बराबर होता है मतलब दोस्तों किलोवाट जो कि घंटा बराबर कितना यूनिट होता है, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता हो कि जो भी आपके घर में बिजली बिल निकालने आते हैं तो वह यूनिट पे बिजली बिल निकालता है, ठीक है। कितना यूनिट यूनिट आपका उठा, ठीक है, उसके ऊपर बिजली बिल निकाल के देता है। तो वही यहाँ पे प्रश्न है कि किलोवाट घंटा बराबर होता है कितना होता है। इसका राइट आंसर की हम बात करें जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर है एक हज़ार यूनिट। तो दोस्तों आपको याद कि फाइनली क्या है, तो किलोवाट घंटा बराबर होता है एक हज़ार यूनिट। उनतीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं तीसरा प्रश्न की एक एच पी जो कि यहाँ पे बराबर होता है, ठीक है। यहाँ पे तो अगर बात करें सिर्फ ये भी देख सकता है कि एक एच पी, ठीक है, क्या मतलब कि आपको संख्या पे देगा इसका क्या कितने के बराबर होता है। तो इसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर है सात सौ छियालीस वाट। तो दोस्तों आपको एक एच पी बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, ठीक है। यहाँ पे आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो तीस का फाइनल राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। हो सकता है तो आपको ये प्रश्न पूछे बोर्ड एग्जाम में और ऑप्शन हो सकता है तो बी सी डी कहीं भी मतलब कि दे सकता है, ठीक है। तो आप पहले तो प्रश्न को दो बार पढ़िए, उसके बाद दो बार ऑप्शन को पढ़िए, उसके बाद ही आप सही गलत का निर्णय लीजिए, ठीक है। अगले प्रश्न आप ही देख सकते हैं इकतीस नंबर प्रश्न की किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है कहलाता है। किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है कहलाता है, क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है प्रतिरोध। तो दोस्तों आपको फाइनली याद रखें कि किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है वह क्या कहलाता है, तो प्रतिरोध कहलाता है, ठीक है। या आपसे एग्जाम में पूछ सकता है दो नंबर में कि प्रतिरोध क्या है, ठीक है। तो आपको ये लिख देना है किसी परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देता है कहलाता है, तो प्रतिरोध कहलाता है। दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो में जो कि क्लास टेंथ का यहाँ पे साइंस की मॉडल पेपर में कुछ कुल यहाँ पे जो कि इकतीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न आते सही सही नीचे कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करें। इसके बाद आपको क्या चीज़ का वीडियो चाहिए वो भी नीचे कमेंट करें। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके लिए हम बेहद मेहनत करके वीडियो बनाते हैं ताकि हमारे इस चैनल पर जितने भी छात्र जुड़े हैं वह बेहतर से बेहतर अंक ला सके। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वह भी तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक ला सके। सो दोस्तों चैनल पर हो, चैनल पे पहली बार आए चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन है उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि सबसे पहले वीडियो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों फिर मैं किसी और वीडियो के साथ, जय हिंद, आप सबका दिन शुभ हो।